गूट मॉर्निंग तो अल देए स्टूट्रेंट्स तोडें आम गूंग तो टीच यू हिस्ट्री आफ लास एड़्थ चैप्टर नॉम्बर सिक्स कालोनियलिजम एड अर्बन चेंज इसमें मैं आपको बताऊंगा कि कालोनियलिजम क्या है का मतलब होता है जब किसी दूसरी कंट्री द्वारा किसी दूसरी कंट्री पर जैसे इंडिया एक कंट्री थी एक कंट्री है इस पर जब अंग्रेजों ने राज किया यानि कोई दूसरा बिदेशी पावर आकर के दूसरे देश की गौवर्मेंट हमारे उपर सासन करने लगे तो उसको कहते हैं कालोनियलिजम इस तरीके से यह हमारा पॉलिटिकल यानि राजनीतिक एकनॉमिक और सामाजिक रूप से हमारे उपर डॉमिनेट करते हैं राज्य करते हैं और अर्बन चेंज मतलब किस तरीके से भारत के जो पुराने सेंटर से वो कैसे उनकी वैल्यों खतम हो गई और नए नए सिटीज का उद्भव हुआ उसके बारे में देखेंगे तो सबसे पहले देखें कोलैपस आफ इंडियन इंडस्ट्री और डी अर्बनाइजेशन सबसे पहले अंग्रेजों ने क्या किया भारत की जो इंडस्ट्रीज थे भारत के जो उद्यम थे उसको क्या किया ध्वस्त किया उसको खतम किया ताकि वो अपने सिस्टम को बना सके बिल्ड कर सके अर्बनाइजेशन पहले समझ लेतें क्या होता है अर्बनाइजेशन का मतलब होता है जब गाओं से हट करके लोग सहरों में बशना सुरू कर देते है तो उसे हम अर्बनाइजेशन कहते हैं भारत में अगर देखा जाए उस टाइम पे Western Europe के अपेक्छा में अगर तुलना में देखा जाए तो अर्बनाइजेशन बहुत कम था और इस तरीके से मुगलों के टाइम पर मुगल काल में जो मुगल पीरियेट में जो सिटी जादा इंपॉर्टेंट थी उनका importance कम होने लगा भारत में जो इंडॉस्ट्रीयाइजेशन हुआ जो हमें योरोप म में इंडॉस्ट्रीयाइजेशन हुआ उसकी अपेक्छा बहुत लेट में भारत में प्रारम हुआ लेकिन इस ने किया कि कई सारे जो पुराने center ते उनको decline कर दिया यानि पीछे छोड़ दिया या वो सब उनकी उनका महत तो जो था वो घटने लगा और इसी decline को हम क्या कहते है डियर बनाई जेसं कहते हैं यानि जो importance था trade का या जो centers थे उनकी value कम होने लगी अब भारत की जो economic ब्यवस्ता थी वो भी पूरी तरीके से खराब होने लगी क्योंकि जो England के लोग थे या English लोग थे उन्होंने सबसे पहले भारत की कच्चे मालों को खरीद करके और अपने economy को बढ़ाने के लिए क्या किया कि मसीनों से बनाए हुए उत्पादों से भारत के market को भर दिया पुराने सहर जैसे डेक का धाका मोरसीदाबाद इनका भी जो market था वो कापी तरीके से बरबाद हो गया क्योंकि अंग्रेजियों द्वारा जो बनाए गए products थे सामान थे वो सस्ते दामों पर बनते थे और सस्ते दामों पर बिखते थे colonial government यानि अंग्रेजी जो हुकूमत थी वो cultivation कुछ खेती पर भी वेसे ज्यान देते थे cultivation क्रिसीपर जैसे indigo, opium इन सबसे उन्हें बहुत ज़्यादा फाइदा था इसलिए किवल इनहीं की खेती वो लोग करना पसंद करते थे next देखते हैं urbanization in colonial India किस तरीके से भारत में urbanization हुआ किस तरीके से सहरी करण हुआ नए centers बनाए गए जो पुराने अंग्डेजों के टाइम पर क्या कहते हैं मुगल काल में जो centers थे उनका importance जब कम होने लगा तो हुआ कि इन्होंने कई सारे सहरों को presidency के रूप में divide कर दिया जैसे बंबे, कलकत्ता, मद्रास ये 18th century के presidency's थी बाद में कुछ और सहर जैसे न्यू टेल ही, चंडीगाड, इस्लामाबाद जो कि आज पकल पाकिस्तान में है वो सब भी काफी बड़े center बन गए थे Simla और Darjeeling भी काफी popular होगे ये ही लिस्टेशन्स के नाम है Bombay पहली presidency थी इसके बारे में पढ़ते हैं पुर्तगालियों ने पर्टुगीज ने क्या किया, Bombay को King Charles को दहेज के रूप में दे दिया गया मतलब उन्हें दहेज के रूप में दे दिया और फिर बाद में East India Company के लिए एक prominent place हो गया, एक अच्छा headquarter हो गया, सबसे important headquarter हो गया सूरत के बाद बाद में अंग्रेजों ने क्या किया, Bombay को presidency बना दिया और वहाँ एक governor नियुक्त कर दिया गया और आज हम इसे Bombay के नाम से जानते हैं अगर नेक्स presidency है मद्राश हलाकि सुरू में जो अंग्रेज थे वो मसली पटनम के पाद मतलब जो मद्राश के पास मसली पटनम है वहीं इनका settlement था वहीं ये निवास करते थे उसके बाद बाद में जो वहां का राजा था उनसे permission पाने के बाद इन्होंने सेंट्र फोर्ट सेंट्र जॉर्च बनाया एक किला बनाया और मद्राश एक presidency बन गया कोरो मंडल कोस्ट के आसपास के सारे इरिया जिसमें कवर हो गये और आज हम मद्राश को चिन नहीं कहते हैं निक्स प्रेसिडेंसी है कलकत्ता अंग्रेजों ने क्या किया फोर्ट बिलियम को पॉसेस किया यानि उसे अपने अधिकार मिलिया फिर बैटल लासी के बैटल में कुलकाता एक बहुत है इंपोर्टेंट हेड़कॉर्टर बन गया और वहां एक गौवर्नर जनरल निरुक् कलकत्ता भारत की कैपिटल रहा 1911 तक कलकत्ता को आज हम कोलकाता कहते हैं कुछ और प्रेसिडेंसी जो नई प्रेसिडेंसी थी न्यू डेली और चंडिगड ये जो अर्बन सेंटर्स थे ये थोड़ा सब पुराने वाले जो उपर के बांबे मदरास और कलकत्ता इनसे काफ सारे बेल्डिंग उन्जपल ओफिस और कई सारे चीजी कलाक टावर्स ही भी बनाए गए और अच्छे अच्छे रोड़्स भी बनाए गए अच्छे-च्छे स्ट्रीट गलियां बनाए गए काफी खाली अस्थान भी बनाया गया तक कि ब्यापार आसानी तरीके से और यहां का क्लाइमेट जो था काफी कूल था ठंडा था और अंग्रेजों के रहने के लिए यहां काफी अनुकूल जगह रहती थी यह कि टी प्लांटेशन और क्या कहते हैं कॉफी प्लांटेशन इन केवला और अर्बन एरियास में किया जाता था कई सारे कंटोनमेंट भी बनाये टाउंस भी बनायेगे जैसे मेरट कानपूर और रोड़की यह बिर्टिसर्स के आर्मी की यूनिट रहती थी यह अंग्रेजों की कौन-कौन से पॉलिसीज और इंस्टिटूशन थे उसको देखेंगे अंग्रेजों ने अपनी सुविधा के लिए कई सारे विवस्ता हैं कि कई सारे सर्विसेज की विवस्ता की जैसे जिसमें पहला है रेलवेज रेलवेज का बहुत बड़ा रोल होता है अर्बनाइजेशन में डी अर भी सारे संहाल किया रेलवेज का निरमाण शुरू किया और पुर्देश के तभी पार्टस में इसका क्या कहते हैं डेवलप किया इसको जैसे जैसे रेलबे का भिकास हुआ पुराने जू सेंटर्स थे उनका importance कम हुआ और नए नए सेंटर्स जैसे कलकत्ता बांबे मद्राज कानपूर और भी ज़्यादा डेवलप्ट हो गए ये सब important center बन गए trade के और 1905-1905 में 28,000 माइल्स रेलबे बना लिया गया था इतना कारे हो गया था इतने लंबी रेलबे लाइन बना दी गए थी और इसमें 350 करोड से भी ज़्यादा का खर्चा आया था और और रेलबे का विकास केवल और केवल अंग्रेजों की महत्वा कांचा अपनी economic, political and military interest को समझते हुए उन्होंने भारत में इसका विकास किया पुलिस administration किस तरीके का था भारत में अंग्रेजों द्वारा जो बनाया गया था जो लाड का 49 था यहां का governor general था भारत का उसने क्या किया law and order को maintain करने के लिए नियम कानून को बनाए रखने के लिए law and order को बनाय रखने के लिए उन्होंने क्या किया पुलिस को इंट्रोडियूस किया और Indian Penal Court भारती धंड संहिता का दर्मार किया 1860 में अंडर लॉड मैकाले, लॉड मैकाले की अध्यक्षता में इसमें कई सारे ऐसे criminal charges बनाए गए Indian Police Act 1861 मार्क्ट किया गया जो कि मुगल सिस्टम को हटा दिया गया, उसको change कर दिया गया और इसका उद्देश से क्या था, इसका objective यह था कि वो पुलिस reform करेंगे और इस तरीके से Indian Police Act को एक uniform effective police administration बनाने के लिए भारत में यह introduce किया गया और पहली बार police administration को और भी जादा extend किया गया, बढ़ाया गया हट जीलों में और inspector of general of police IGP पहली बार बनाया गया postal service अंग्रेजों ने postal services को भी काफी efficient बनाया जिससे क्या हुगा कि telegraph system को introduce किया गया पहली बार टेलिग्राफ लाइन कलकत्ता से लेकर आगरा तक खोली गई 1853 में लाड अनहोजी ने पोस्टेज इस्टांप भी इंट्रोड्यूस किया मुंसिपल्टीज मुंसिपल्टीज देखेंगे ड्यूरिंग ब्रिटिस रूल इसमें का ब्रिटिस सर्च के रूल के टाइम पे इन्होंने कई सारे civil facilities को improve किया जैसे बड़े-बड़े सहर जिन जिन बड़े सहरों में इस सब की वेवास्ता किया वाटर सप्लाई हो सके लाइट डोमेस्टिक वाटर सप्लाई सीवेज पार्क और प्लेग्राउंड बनाने के लिए इन्होंने मुंसिपल्टीज का गठन किया और यह कंटोंड मिंट जो बड़े-बड़े सहर थे जिसमें civil lines और कंटोंड मिंट थे जोन थे उन्हीं में इन सब की विवस्ता की गई और बाद में civic problems को देखने के लिए 1881 में इन्होंने क्या किया कई सारे urban administrative bodies बनाई जिनका काम क्या था local tax को लेना में रोड को maintain कर रखना और garbage यानि कूड़े कचड़े को हटाना और बच्चों को प्राथमिक सिच्छा और public health यानि कह सकते हैं health facilities प्रोवाइट करना इसका काम था अब आगे देखते हैं exercise दिखिए इसमें which of the following is not port town port town कौन सा नहीं है इसमें हो जाएगा डेली डेली क्या है port town नहीं है टू पॉर्ट फॉर्टी फाइड पॉसीजन इन कुलकत्ता बेटेस इस्टैबलिस्ट फोर्ट बिलियम और डेलही किस bank पर situated है डेलही is situated on the bank of यमुना next step fill in the blanks with appropriate word the subjugation of country by another country is called क्या कहा जाता है कालोनियलिजम सूरत एं मसली पत्टनम वर थे पोर्ट सिटीज कलकत्ता रिमेंड बिलिटिस कैपिटल तिल 1911 सिमला और दाजलिंग डेलप्ट एस इस्टेशन दूरिंग कालोनियल पेरिए दूर्ट फोर्ट वस बिल्ट दूरिंग दूरिंग साह जहां ट्रू फॉल्स बत इंडियन पिनल कोड वस फॉर्मूलेटेट इन 1860 ये ट्रू है थे न्यू डेलेही एंड चंटीगर वर प्लांट सिटी ये भी ट्रू है थे फर्स्ट रेल्वे लाइन वस मेड बिलेही टू मॉंबई फॉल्स है इसी के साथ ही ये चैप्टर कंप्लीट होता है थैंक्यू स झालओेट वे इन अप्लाओेट ट्यू मॉंप्टर क्याओेशब जर्सू है थी प्लाओेश प्लाओेख़ प्लाओेशन झाल नेर जिया खजल्स आएएप्टर कंप्लीट